नमस्कार बुलिटिन में आप सभी का बहुत स्वागता आपके साथ मैं हूं दिपिका 36 गड के बिलासपूर से एक अजब गजब ख़वर सामने आई है यहाँ पे नकली क्राइम ब्राच के अधिकारी बनकर करोडों की ठगे करने वालों पर असली क्राइम ब्राच के अधिकारीों ने कारवाई की है पुलिस ने इस मामले में दो महिला आरोपियों को भी गरफदार कर लिया है और बाकी आरुपियों के तलाश हलांकि अभी भी जारी है आपको बताजे कि आरुपियों ने चार पुरुष और दो महिलाओं की नकली क्राइम ब्राँच की टीम बना कर पुजारी कृष्ण कुमार मिश्व के घर पर छापे मार कारवाई की और एक करोड तीस लाख रुपए की लूट को अंजाम दिया पुलिस ने ग्रिफदार आरुपियों के पास ये तीस लाख रुपए की राशी बरामत किये है ये बड़ी जानकारी बिलासपुर से जहां पर देखिए नकली क्राइम ब्राँच की टीम बनकर किस तरीके से इक बड़ी घटना को अंजाम दिया है करोडों की लूट की वारदात को अंजाम दिया है एक करोड तीस लाख का ये भारी भरकब अमाउंट नकली क्राइम ब्राँच की टीम बनकर इस वारदात को अंजाम दिया गया है अब असली क्राइम ब्राँच की टीम ने इन आरोपियों को धर्दबोचा है